थोड़ा मोड़ा हो सकता है यहाँ पे परेशानी भी देखने मिले, क्योंकि राउंड लेवल है ना, तो थोड़ा मोड़ा छोटा मोटा ग्रीन कैंडल बनाएगा तो काम बन जाएगा। बड़ा कोई फिर से रिट्रेसमेंट वगैरह किया या फिर ब्रेकआउट किया तो वहाँ पे मे भी फिर से हम कल की तरह ट्रैप हो। हेलो गाइस, तो मार्केट में देखिए हमें गैप अप देखने मिल रहा है, तो यहाँ पे हम किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं। देखिए मार्केट का अगर स्ट्रक्चर का बात करें तो हमें क्या नज़र आ रहा है, बहुत अच्छा अपसेट का मोमेंटम दिया, फिर से रिट्रेसमेंट करके जो बाइंग किया था उसको निकाला, उसके बाद बहुत अच्छा फिर से मोमेंटम दिया, अब फिर से मार्केट ने रिजेक्शन लिया। अब देखिए यहाँ पे किसी ने बाइंग किया होगा, उसको एक अच्छा प्रॉफिट मिला होगा, जब मार्केट में उसको रिजेक्शन लेता हुआ दिखा होगा ना, या तो अपना प्रॉफिट बुक कर लिया होगा या फिर ये रिजेक्शन के बाद अपना पोजीशन काट के निकल गया होगा, ठीक है। ये मेरे को समझ में आ रहा है। बाकी देखिए अगर ये एक्चुअल में सेलिंग है, ठीक है, अगर स्ट्रॉन्ग सेलर है तो मार्केट ज़्यादा ऊपर नहीं जाना चाहिए। छोटा मोटा यहाँ पे अपसेट का मोमेंटम करने के बाद हमें गिरावट डेफिनेटली यहाँ पे देखने मिलेगा। और अगर ज़्यादा ही अपसेट का मोमेंटम करता है, ब्रेकआउट करता है, फिर हम थोड़ा बहुत वेट करेंगे, प्राइस एक्शन देख के काम करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए मार्केट सपोर्ट लिया इक्यावन हज़ार पाँच सौ का, अभी ऊपर धीरे धीरे जाने के बाद अभी कहीं ना कहीं रिजेक्शन ले रहा है। देखिए रिजेक्शन तो ठीक ठाक ले रहा है, यहाँ पे पोजीशन बनाने का बनाया जा सकता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि थोड़ा बहुत वेट करके यहाँ पे काम करूँ, क्योंकि देखिए डायरेक्टली यहाँ से तो गिरेगा नहीं, थोड़ा बहुत और एसएल क्रिएट कर देना बायर्स का, उसके बाद कोई एंट्री मिलता है तो वो हमारे लिए अच्छा होगा। क्योंकि निफ्टी में क्या हो रहा है ना, निफ्टी पहले ही गिरावट कर दिया, देखिए निफ्टी बहुत अच्छा गिरावट कर दिया और ये अपना जो था ना क्लोजिंग प्राइस का ब्रेकडाउन करने के बाद थोड़ा मोड़ा बना रहा है, तो वेट करते हैं थोड़ा मोड़ा रिट्रेसमेंट कर दे और अच्छे से एसएल क्रिएट हो जाए, उसके बाद हम डेफिनेटली यहाँ पे पोजीशन बना लेंगे। तो गाइस यहाँ पे हम पोजीशन बनाने वाले हैं, पुट साइड में हम काम करेंगे। कैंडल ठीक ठाक बना हुआ और देखिए रिस्क तो है यहाँ पे कि फिर से ब्रेकआउट करने अगर आ गया ना तो फिर कहीं ना कहीं हम फिर से ट्रैप हो जाएंगे। बाकी यहाँ पे काम किया जा सकता है। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए हमने एंट्री बना लिया और इक्यावन हज़ार पाँच सौ का हमने पुट बाई किया। एग्जैक्टली ये जब स्ट्रॉन्ग कैंडल बना है ना तब जाके हमने बाई किया। देखिए यहाँ पे रिस्क यही है कि मार्केट फिर से इसका ब्रेकआउट ना करे, ठीक है। बाकी मैं अपना लॉजिक आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, मैंने यहाँ पे पुट साइड में काम क्यों किया है। देखिए आपको समझ में आ रहा होगा यहाँ पे कि किस तरह का कैंडल और सेंटीमेंट बना हुआ है। सबसे पहले देखिए ये गिरावट आया, ठीक है, मार्केट में गैप अप देखने मिला। अब ये क्या कर रहा है ना, इक्यावन हज़ार पाँच सौ का सपोर्ट लेके धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। देखिए यहाँ पे सेलर बैठा होगा नो डाउट। अब ये स्ट्रॉन्ग सेलर अगर बैठा होगा ना तो मार्केट को ज़्यादा ऊपर जाने देगा नहीं, थोड़ा मोड़ा सपोर्ट लिया ऊपर आया, जो वीक हैंड होगा यहाँ से निकल गया होगा। बाकी मार्केट में देखिए ये जो इक्यावन हज़ार का सपोर्ट लिया ना, यहाँ पे बायर्स का स्टॉप लॉस होगा, यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा, तो उनको खाने के लिए थोड़ा बहुत यहाँ पे जो बाइंग कर रहे होंगे सपोर्ट लिया, उनको ट्रैप करने के लिए हमने यहाँ पे पोजीशन बना लिया है। बाकी देखिए अब रिस्क यहाँ पे यही है कि मार्केट ब्रेकआउट ना करे, ठीक है। तो यहाँ पे जो रिस्क रहने वाला है स्टेट में अपना हज़ार ग्यारह सौ रुपये के आसपास का अपना रिस्क रहेगा और प्रॉफिट देखिए ठीक ठाक अपना यहाँ पे चल रहा है। तो प्रीमियम के अकॉर्डिंग अगर मैं आपको दिखाऊं तो थ्री फोर्टी कितना में बाई किया हमने, 345 में हमने बाई किया है, ठीक है। तो 345 में देखिए हमने बाई किया है, तो टार स्टॉप लॉस जो बैठता है ना अपना 70 पॉइंट के आसपास का अपना स्टॉप लॉस बैठेगा। टारगेट भी 70 80 देखिए आराम से जैसा मिलेगा ना, मोमेंटम स्ट्रॉन्ग रहा तो डेफिनेटली हम वेट भी करेंगे, ठीक है। तो ये अपना 70 पॉइंट के आसपास अपना एसएल बैठ रहा है। बाकी कैंडल अगर ठीक ठाक बनाए तो टारगेट के लिए हम डेफिनेटली और भी वेट कर सकते हैं, ठीक है। अभी प्रॉफिट 400-500 के आसपास चल रहा है, बाकी वेट करते हैं, अभी इस लेवल का ब्रेकडाउन करने देते हैं, उसके बाद देखते हैं कैसा मोमेंटम करता है, ठीक है। थोड़ा मोड़ा हो सकता है यहाँ पे परेशानी भी देखने मिले क्योंकि राउंड लेवल है ना, तो थोड़ा मोड़ा छोटा मोटा ग्रीन कैंडल बनाएगा तो काम बन जाएगा। बड़ा कोई फिर से रिट्रेसमेंट वगैरह किया या फिर ब्रेकआउट किया तो वहाँ पे मे भी फिर से हम कल की तरह ट्रैप हो जाए, ठीक है। बाकी अपना व्यू लॉजिक क्लियर है, हमने अपने प्लान के अकॉर्डिंग यहाँ पे काम किया। बाकी वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो गाइस यहाँ पे देखिए मार्केट अच्छा खासा वॉलेटिलिटी क्रिएट कर रहे हैं इक्यावन हज़ार पाँच सौ के लेवल के आसपास आके, तो कभी प्रॉफिट कभी लॉस दिखा रहा है। अभी तो अपना पोजीशन जो है कि लॉस में चल रहा है। बाकी देखिए यहाँ पे बार बार ये कैंडल स्ट्रॉन्ग बना रहा है, कारण क्या है ना, अगर मैं निफ्टी को दिखाऊँ ना, निफ्टी थोड़ा ज़्यादा ही रिट्रेसमेंट कर दे रहा है। अब देखिए निफ्टी अगर इस तरह का कैंडल बना के ऊपर जाने का कोशिश करेगा ना तो फिर BANK-NIFTY में भी प्रॉब्लम हमें देखने मिल सकता है। बाकी देखिए वेट करते हैं, साथ ही साथ यहाँ पे रेड कैंडल अभी बना रहा है, जिस तरह का ग्रीन कैंडल बना रहा है। बाकी देखिए कैंडल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और पोजीशन देखिए ग्रीन में आ रहा है धीरे धीरे। तो गाइस यहाँ पे देखिए फाइनली हमें ब्रेकडाउन देखने मिल रहा है और बहुत अच्छा कैंडल बना के ब्रेकडाउन किया और प्रॉफिट भी देखे तो प्रॉफिट टारगेट अपना मिल चुका है यहाँ पे, ठीक है। जो हमने डिसाइड किया था वो हमें यहाँ पे दिख रहा है। तो वेट करते हैं, कैंडल अभी स्ट्रॉन्ग बन रहा है, जब तक कैंडल स्ट्रॉन्ग बना रहा है तब तक हम यहाँ पे वेट करेंगे, आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। देखिए मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास काम करता है ना, तो रिट्रेसमेंट करने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो हमें देखते रहना होगा कि मार्केट में ज़्यादा हमें प्रॉफिट कम नहीं होने देना, ठीक है। अभी तो प्रॉफिट ठीक ठाक चल रहा है। देख रहे हैं कि कैंडल मार्केट ने बनाया और अपना प्रॉफिट देखिए कितना ज़्यादा कम कर दिया था। तो देखिए इस तरह का प्रॉब्लम लगा रहता है, मार्केट जब राउंड लेवल का ब्रेकडाउन करता है ना तो थोड़ा बहुत ये रिट्रेसमेंट करता है, जो डायरेक्टली सेलिंग करना चाहते हैं ना उनको निकालने के लिए। बाकी अब हमें यहाँ पे पोजीशन काट के निकलना होगा, ठीक है। हमने अपना टारगेट देख लिया, ज़्यादा लालच नहीं करेंगे यहाँ पे, ज़्यादा वेट यहाँ पे करने का कोई मतलब नहीं बैठेगा, ठीक है। टारगेट मिलने के बाद अगर लॉस बुक करना पड़े उस पोजीशन में तो कहीं ना कहीं वो ठीक नहीं रहता, साइकोलॉजी काफ़ी ज़्यादा उससे इफेक्ट पड़ता है। बाकी वेट करते हैं, थोड़ा सा एक और कैंडल बना दे रेड, उसके बाद डेफिनेटली हम यहाँ पे एग्जिट कर देंगे। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए हमने ट्रेड कट कर दिया, जो प्रॉफिट बुक हुआ वो साढ़े सत्रह सौ अठारह सौ रुपये के आसपास हमने प्रॉफिट बुक कर लिया।
तो देखिए यहाँ पे एग्जिट करने का रीज़न यही है कि मार्केट में थोड़ा बहुत यहाँ से हमें रिट्रेसमेंट देखने मिल सकता है और टारगेट भी हमने ठीक ठाक यहाँ पे अचीव कर लिया। उसके बाद देख रहे थे कि छोटा मोटा रिजेक्शन ले ही रहा था ना, तो मार्केट कितना ज़्यादा प्रॉफिट कम कर दे रहा था। ऊपर से हमने कंटिन्यू दो दिन लॉस किया था, तो लूजिंग स्ट्रेक तोड़ना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। बाकी देखिए एक लॉट में हमने ठीक ठाक यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया। अब बात करते हैं हमने थोड़ा यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाया था पुट साइड में, ठीक है। देखिए हम तो डेली अपने लॉजिक के हिसाब से काम करते हैं, जो अपना प्लान रहता है, व्यू रहता है उसके अकॉर्डिंग। बाकी कभी लॉस हो जाता है, कभी प्रॉफिट हो जाता है, कभी एंट्री गलत हो जाता है, ठीक है। बाकी आज का रीज़न देखिए यहाँ पे क्या था एंट्री करने का, बहुत ही सिंपल था। मार्केट में हमें क्या नज़र आ रहा था, बहुत अच्छा हमें अपसाइड का मोमेंटम देखने मिला, ठीक है। अब मेरे को ये देखना था ना कि मार्केट में ये जो रिट्रेसमेंट आया था ये एक्चुअल में सेलिंग था या फिर कल की तरह ये जो रिट्रेसमेंट किया उसके बाद यहाँ पे जब बायर्स निकल गया फिर से हमें अपसाइड का मोमेंटम देखने मिला, ठीक है। तो देखिए मार्केट में हमने वेट किया, गैप अप तो देखने मिला, लेकिन जिस तरह का ये कैंडल बना के सपोर्ट लेके ऊपर जाने का कोशिश कर रहा था ना, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं समझ में आ गया कि ये सेलर कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग है, जो कि मार्केट में यहाँ पे बायर्स को ट्रैप करना चाहता है। बहुत अच्छा अपसाइड का मोमेंटम मिला, फिर से ये यहाँ पे सपोर्ट दिला रहा है, उसके बाद कहीं ना कहीं धीरे धीरे ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है। तो इन सारे बातों को ध्यान में रखते हुए जब स्ट्रॉन्ग कैंडल बनाया ना, तब जाके हमने एंट्री लिया। उसके बाद हमें थोड़ा बहुत देखिए परेशानी तो देखने मिला जब मार्केट यहाँ कहीं पर ट्रेड कर रहा था, ठीक है। लेकिन ठीक है, दे रहा है, दुरुस्त है, टारगेट भी हमने एक अच्छा बुक किया यहाँ पे, ठीक है। बाकी यही सिंपल सा लॉजिक के साथ हमने यहाँ पे काम किया। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।